तो दोस्तों, आप में से काफ़ी लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि सेकेंड टाइम मौज एप्लीकेशन पर हमारा डेट डेज़ बढ़ चुका है, तो अब हम क्या करें? क्या हमारे यहाँ पे डेज़ अब कम हो जाएंगे या फिर उतने दिनों के बाद हमारा फिर से आईडी चेक किया जाएगा, उसके बाद हमारा एमएफसी में सिलेक्शन होगा? तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि हमारा एक बार तो डे दिया गया 28 दिन, 25 दिन, इस तरीके का कुछ हम लोगों को डेज़ दिया जाता था कि इतने दिन के बाद हम आपकी आईडी को फिर से चेक करेंगे, लेकिन यहाँ पर हमारा सब कुछ उल्टा हो गया, हमारा है hold on tight पर गया एंड फिर से यहाँ पर हमें एक डेट दे दे दिया गया है जिसमें 30 दिन, 28 दिन, 17 दिन, 15 दिन कुछ इस तरीके से दे दिया गया है। और काफ़ी लोगों को तब 50-50 दिन का यहाँ पे डेज दे दिया गया है और उन्हें बता दिया गया है कि आपका 50 दिन के बाद आपका एमएफसी में सिलेक्शन के लिए आपका आईडी फिर से चेकिंग किया जाए जाएगा। तो ऐसे में अब हम क्या करें एंड हमें क्या करना चाहिए, इसका जवाब मैं देने वाला हूं आपको आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एमएफसी के बारे में। अगर एमएफसी पर आपका सेकेंड टाइम भी ज़्यादा डेज दे दिया गया है तो क्या हम इसे उतने दिनों से पहले एमएफसी में सिलेक्ट हो सकते हैं या फिर उतने दिनों तक हमें इंतज़ार करना पड़ेगा? तो यार अभी हम जो भी अगर मैं अगर सच से कहूँ कि अगर आप एमएफसी में आपने फॉर्म भरा है और आपको लगता है कि आपका सब कुछ सही है और सेकेंड टाइम आपका डेज़ बढ़ा दिया गया है, तो आप यकीन मानो आपकी आईडी में कुछ खामियां हैं या फिर आपके आईडी में कोई दिक्कत है, ठीक है। आप moj app के कोई भी गाइडलाइंस कोई भी गाइडलाइंस को आप फॉलो नहीं कर पा रहे हो, भले वो आपको पता नहीं है, लेकिन आपका यहाँ पर आईडी में कोई ना कोई दिक्कत ज़रूर है, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि हमारा मौज एप्लीकेशन पर पूरा आईडी फुल कंप्लीट है, हमारे फॉलोअर्स भी अच्छे, हमारे वीडियो पर लाइक्स भी अच्छे आते हैं एंड हमारा एमएफसी में सिलेक्शन हो जाना चाहिए एंड फिर भी आपका एमएफसी में सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो क्या इसमें moj app की गलती है? तो हाँ, हो सकती है, इसमें moj app की भी गलती हो सकती है। अगर आपका एमएफसी में सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो यहाँ पर मौज एप्लीकेशन पर अभी बहुत सारी आइडियाज़ एमएफसी के लिए यहाँ पर दे दी गई हैं, ठीक है। मतलब कि बहुत सारी आइडिया यहाँ पे एप्लीकेशन भरा है, मतलब कि आप समझ सकते हो लाखों लोगों ने यहाँ पर एमएफसी में सिलेक्ट होने के लिए फॉर्म भरा है। अब लाखों लोगों का तो हर एक दिन यहाँ पे करना संभव नहीं हो पाएगा। लगभग 50 से साठ हज़ार डेली आइडिया यहाँ पर चेक होती होंगी मौज एप्लीकेशन के तरफ से एंड डेली अगर पचास साठ हज़ार यहाँ पे आईडीज़ चेक होती है तो उसमें से लगभग तीस से चालीस हज़ार मौज की आईडीज़ तो ऐसे ही हट जाती होगी। ये खुद मौज एप्लीकेशन ने नहीं कहा है, ये मैं कह रहा हूँ, ठीक है, वरना आप फिर कहने लगो कि मौज एप्लीकेशन ने तो ऐसा नहीं कहा है। यहाँ पर आप खुद समझ सकते हो कि मौज एप्लीकेशन पर कितने सारे लोगों ने एमएफसी के लिए फॉर्म भरा होगा और अगर आपकी आईडी में एक ज़रा सा भी प्रॉब्लम रह गई ना तो आपका एमएफसी में सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। और अब हम बात करते हैं क्या अब हमारा यहाँ पे सही हो पाएगा। तीस दिन अगर यहाँ पे अगर आपको मान के चलिए डेट दिया गया है, तीस दिन के बाद आपका आईडी फिर से चेक किया जाएगा, तो क्या हमें तीस दिन तक वेट करना पड़ेगा और तीस दिन के बाद क्या हमारा आईडी फिर से एमएफसी में सिलेक्ट हो पाएगा या फिर हमारा एमएफसी में सिलेक्ट हो ही नहीं पाएगा। तो देखिए, इससे पहले अगर आप करना चाहते हो तो आपको कोई जुगाड़ लगाना पड़ेगा। आप कोई जुगाड़ लगाकर यहाँ पर आप सही कर सकते हो, उससे पहले आप एमएफसी में सिलेक्ट हो सकते हो। लेकिन अगर आप सही तरीके से, जेन्युइन तरीके से एमएफसी में सिलेक्ट होना चाहते हो तो आपको यहाँ पर 30 दिन मान के चलिए आपको 30 दिन तक वेट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर कोई अलग रास्ता नहीं है, उतने दिनों तक आपको अपनी आईडी पर वीडियोस पोस्ट करनी पड़ेगी, अपनी आईडी पर आपको अच्छे तरीके से काम करना पड़ेगा। उसके 30 दिन के बाद मौज एप्लीकेशन फिर आपकी आईडी को चेक करेगा और अगर आपकी आईडी में सब कुछ सही रहा तो आपका एमएफसी में सिलेक्शन हो जाएगा, और अगर आपका आईडी में ज़रा सा भी प्रॉब्लम हुआ तो आपका एमएफसी में सिलेक्शन नहीं होगा। तो ये प्रॉब्लम्स आ रही है काफ़ी लोगों को, तो इसके लिए मैं कुछ तरीके लेकर आऊँगा। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो पहले सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो को लाइक कर दो, और मिलता हूँ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।